नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे में आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मुलतानी मिट्टी से निखारे अपना सोंदर्या के बारे में इस वीडियो को लास्ट तक देखें लेकिन इससे पहले मैं अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही अन्फॉर्मटिव जानकारी वाले वीडियो रोज लेक अगर आते रहते हैं। मुल्तानी मिट्टी आसानी से ही सभी ख्षेत्रों में उपलब्ध हो जाती है। पर लगाना चाहिए और ड्री स्किन है तो इसे बादाम के पेस्ट के साथ मिलाकर लगाने से रक्ट संचार भी ठीक रहता है। मुल्तानी मिट्टी से चेहरे पर हलकी मसास्त वचा के वाइट हैद्स और ब्लेक हैदस साफ करने में मदद करती है। इसे बादाम या संत्रे क चिलके को पीस कर इसके साथ लगाने से यह पफेक्ट स्क्राब का काम करती है। मुलतानी मिट्टी में मैगनीशियम क्लोराइड अच्छी मातरा में है जो मुहासे हटाने में मदद करता है। यही वज़े है कि मुहासों की समस्या या ओली स्किन पर इसका इस्तेमाल बहुत फायदेमंद माना जाता है। काज़ के जूस के साथ मुलतानी मिट्टी मिलाकर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं। आवले के जूस के साथ मुलतानी मिट्टी मिलाकर बालों पर मास्क की तरह लगाएं और 10 मिनट बाद अच्छी तरह साफ कर लें. बालों की कुद्रती कंडिशनिंग होगी. उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी. अगर आपको ये वीडियो अन्फॉर्मटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाट्सप पर जैसी जगहों पर शेयर करना ना भूलें. और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटिड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना. भूले, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे. और अगर आप इस चैनल पर नए है या अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपून जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों